भाई IndianIdol तो बहुत ही ज्यादा चर्चाओं का विषय बन गया है। जब से पवनदीप की आवाज ले लीजिए या फिर अगर बात करें अरुणिता की आवाज ले लीजिए, दर्शक इसे सुनना पसंद करते हैं, दर्शक इसे देखना पसंद करते हैं, जानना पसंद करते हैं ये कर्णप्रिय आवाजों को। ऐसे में IndianIdol फिर से एक बार चर्चाओं का विषय बन गया क्योंकि सेट पर कोरोना का हमला हुआ। जी हां, हम सबको पता है कि शो के जो होस्ट हैं यानी कि आदित्य नारायण, वो कोरोना ग्रसित हैं, जिसकी वजह से जय भानुशाली जो हैं सेट पर अपनी आवाज दे रहे हैं यानी कि होस्टिंग कर रहे हैं। बट इससे ज्यादा चर्चाओं का विषय इसलिए हो गया क्योंकि अरुणिता को Mohd Danish ने मारा थप्पड़। मैं राहुल भोज स्वागत करता हूं आपका Fifafooz में। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट कर लीजिए, बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा पे मौजूद हूं मैं, तो आप लोग मुझे वहां पर फॉलो कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं IndianIdol 12 की। IndianIdol 12 में Arunita kanjilal की आवाज सबसे प्यारी है, ये बात हम जानते हैं। और उनकी मतलब वैसे तो सभी की प्यारी है, चाहे हर कोई कोई भी क्यों ना हो, लेकिन अरुणिता की आवाज बहुत ही ज्यादा दर्शकों को और जजेस को पसंद आती है। ऐसे में आप लोगों को बता दूं दोस्तों, तो अरुणिता एक वीडियो जो है सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है, जम के वायरल हो रहा है, जिसमें कि अरुणिता, Mohd Danish, अंजलि गायकवाड़ और शनमुख प्रिया एक दूसरे के साथ मस्ती कर रहे हैं और एक दूसरे को थप्पड़ ही थप्पड़ जड़ रहे हैं। जी हां दोस्तों, यहां पर एक ऐसा आलम बना हुआ है जहां पे अरुणिता ले लीजिए, अंजलि ले लीजिए और सन्मुख ले लीजिए, ये एक दूसरे को थप्पड़ मारते हुए नजर आ रही हैं। और फिर उसके बाद Mohd Danish भी बीच में है और उसके बाद Mohd Danish को बुरी तरीके से लड़कियों ने एकदम से <laughs> मार मार के लाल कर दिया है। दरअसल ये एक, एक वीडियो है जो कि बहुत ज्यादा सोशल मीडिया पे ट्रेंड चल रहा है। सजदे की ये है रातें, लाखों दुआएं मांगी, मांगा है मैंने रब से तुझे, समथिंग लाइक that ये जो है। तो ऐसे में दोस्तों अब ये सबसे बड़ा सवाल होता है कि अरुणिता को मारा थप्पड़ तो पवनदीप का खून तो खौलेगा, और पवनदीप जो है अब कहीं ना कहीं दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि दानिश से बदला लेगा। आपको क्या है कहना कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। बने रहिए चैनल के साथ, देखते रहिए Fifafooz। मुझे इजाजत दें।